हेलो, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल total_mathematics में। जैसा कि आपको पहले से ही पता है कि हम 2023 के लिए मैथ्स में जितने भी क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट हैं चैप्टर वाइज हम वो सारे के सारे बता रहे हैं। उसी में हम चैप्टर 4 पे पहुंच चुके हैं जो कि हमारा है द्विघात समीकरण। तो हम इसमें ही ए, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं इस चैप्टर के, जो 2023 के लिए हमारे क्या है इम्पोर्टेंट हैं 2023 के लिए। ठीक है, तो वो हम सारे यहाँ पर बताने वाले हैं सिर्फ एक ही वीडियो में। वन वीडियो में आपको सारे के सारे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर के वो सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप हमारे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि ये क्वेश्चन उनको भी पता चल सके। तो अब जैसे कि हमें पहला क्वेश्चन है इसमें दे रखा है कि ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 हो और गुणनफल 182 हो। ठीक है, तो पहला ये क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मेरे को 2023 के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट लग रहा है। ये आने के चांसेस हैं 2023 में, सबसे ज़्यादा चांसेस हैं इस क्वेश्चन के आने की कि भैया ये आएगा। ठीक है, तो अगर आप इनका सोल्यूशन भी चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं एक सोल्यूशन पे ही वीडियो बना दूंगा। अभी मैं खाली क्वेश्चन बता रहा हूँ जो जो इम्पोर्टेंट है। ऐसे ही क्या है हमारा दूसरा क्वेश्चन है जो हमें दे रखा है कि दो संख्याओं का के वर्ग का अंतर क्या है 180 है। छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का कितना है 8 गुना है, तो दोनों संख्याएं ज्ञात करो। ये भी 2023 के लिए इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट मान लो ये दोनों क्वेश्चन ही। ठीक है, ये क्वेश्चन में क्या है, अब इसमें क्या है वर्ग अंतर, तो पहले हमें छोटी संख्या माननी पड़ेगी, बड़ी, बड़ी संख्या माननी पड़ेगी। फिर क्या है उसमें हम क्या करेंगे कि इनने बोला है ना छोटी संख्या बड़ी संख्या 8 गुनी, वहाँ से एक समीकरण निकालेंगे। फिर दोनों संख्याओं के वर्गों का अंतर हमारा कितना 180, वहाँ से समीकरण बनेगी, तो इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास दोनों संख्याएं आएंगी। अब इसका तीसरा क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन जो स्टार्टिंग वाले हैं ये आप समझ के चलो कि इनमें से कोई ना कोई एक क्वेश्चन, या मेरे को तो चांसेस तीनों के हैं, तीनों को तीनों के क्वेश्चन तीनों जो हैं दो नंबर में, दो नंबर में नहीं तीन नंबर में भी नहीं, चार नंबर में जो आप तक क्वेश्चन आते चार में और पाँच में एक आ, आ सकता है। वैसे तीन नंबर के लिए चार नंबर के लिए सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तीनों मेरे हिसाब से। तो इसमें तीसरे क्वेश्चन में क्या रखा है कि 3 वर्ष पूर्व मोहन की आयु यानी कि वर्षों में का व्युत्क्रम अब से 5 वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग कितना 1/3 है, तो उसकी वर्तमान आयु ज्ञात करो। ये हमें क्या है पता लगानी है। तो मान लेंगे पहले उसकी वर्तमान आयु कितनी थी, ठीक है वो मान लेंगे, फिर 5 वर्ष पूर्व निकालेंगे जो हमें दे रखा 3 वर्ष पूर्व, फिर निकालेंगे 5 वर्ष बाद, दोनों आयु निकालेंगे। उनका व्युत्क्रम का मतलब होता है सी वन अपॉन, अब जैसे कि हमें हमें क्या निकालनी है, मोहन की आयु किसमें निकालनी है, वर्ष में, वो भी तीन वर्ष पूर्व पूर्व के लिए हम क्या करते हैं माइनस, ये आ जाएगा बराबर, ठीक, बराबर नहीं का योग है ना हमारा कितना एक बटे तीन है, तो यहाँ आ जाएगा प्लस, ठीक है। अब क्या है, पाँच वर्ष पश्चात है तो बाद के लिए हो जाता है ऐड, और बराबर योग कितना है एक बटे तीन, तो इसकी इक्वेशन हमारी ये बन जाएगी, फिर इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूर देखें। अब हमारे पास आते हैं चौथा क्वेश्चन और इसका पांचवा क्वेश्चन। चौथे क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई दे रखी है, ऊंचाई इसके आधार से क्या है सात सेंटीमीटर कम है। यदि कर्ण अट्ठारह सेंटीमीटर का हो तो अन्य दो भुजाएं हमें ज्ञात करनी है। तो इसने क्या दे रखा है, हमारे पास कोई समकोण त्रिभुज है, ठीक है, उसमें क्या है, उसकी जो ऊंचाई है इसके आधार से कितनी है सात सेंटीमीटर, यानी कि इसके आधार से, यानी कि हमें क्या करना पड़ेगा, आधार मानना पड़ेगा। हमने आधार मान लेंगे एक्स, तो ऊंचाई क्या है इस, इसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है तो माइनस कर देंगे, और इसमें कर्ण दे रखा है तेरह सेंटीमीटर, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगा के इसे सॉल्व कर लेंगे, हमारे पास जो अन्य दो भुजाएं हैं उनके आंसर आ जाएंगे। अब ऐसी क्या है हमें यहाँ पर दे रखा है, वो क्या दे रखा है कि एक मोटर बोट जिसकी स्थिर जल में चाल 18 किलोमीटर प्रति घंटा है और 24 किलोमीटर चौबीस चौबीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल जाने में वही दूरी धारा के क्या है प्रतिकूल जाने में जो लगा समय वो एक घंटा ज़्यादा लगता है। अब क्या है, धारा की चाल ज्ञात करनी है, ठीक है। तो पहले क्या करेंगे, धारा की चाल मान लेंगे एक्स, और क्या है जिसकी स्थिर जल में एक मोटर बोट दे रखी है, यहाँ से चाल बराबर, तो यहाँ पे क्या है धारा की चाल मान लेंगे कि एक्स किलोमीटर है, यहाँ पर चाल बराबर दूरी दूरी हमें क्या है चाल निकालनी, चाल बराबर दूरी बटे समय से। यहाँ दो इक्वेशन बनेंगी, एक धारा के अनुकूल और एक धारा के प्रतिकूल। फिर क्या करेंगे, हमें क्या है अनुकूल जो प्रतिकूल जाने में यानी कि विपरीत जाने में हमें क्या लगेगा, ज़्यादा टाइम लगेगा, और जो हमारा मतलब अगर हम धारा के साथ चले होंगे, धारा के साथ का मतलब अनुकूल धारा के साथ ही हम चल रहे हैं, तो वो क्या हो गया हमारा प्रति अनुकूल हो गया, ठीक है। तो अनुकूल तो प्रतिकूल जाने में ज़्यादा ज़्यादा टाइम लगेगा, तो प्रतिकूल में से अनुकूल माइनस कर देंगे, बराबर कितना आ जाएगा हमारे पास, एक घंटा क्या लगता है अधिक लगता है, ठीक है। तो ये हम यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये हमारे भी पांच क्वेश्चन हो गए। अब देखते हैं हम आगे इसके आगे क्या दे रखे हैं। तो इसमें दे रखा है हमें इसका छठा क्वेश्चन कि दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग कितना है, चार सौ अड़सठ मीटर स्क्वायर है। यदि उनके परिमापों का अंतर, इनके जो परिमाप हैं उनका अंतर कितना हो चौबीस सौ, तो दोनों वर्गों की भुजाएं ज्ञात करनी है। पहले हमें क्या है, भुजाएं जो है मान लेंगे कि दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों का योग हमें दे रखा है और उनके परिमापों का अंतर दे रखा है। यहाँ समीकरण बनेगी, फिर क्या है इन्हें सॉल्व कर लेंगे, जिससे हमारे क्या है दोनों भुजाओं का जो हमारा दोनों भुजाओं की जो उन्होंने परिमाप पूछी, दोनों भुजाएं ज्ञात कीजिए, वो हम क्या यहाँ से निकाल लेंगे। अब एक मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है, मोस्ट इम्पोर्टेंट समझ लो भैया, बुल है ये, बुल मतलब हर साल भटकता ही रहता है ये क्वेश्चन, मतलब हर साल का मान लो ये क्वेश्चन हौज वाला। तो इसमें क्या करेंगे हम, हर साल आता है क्वेश्चन, मेन क्वेश्चन मान के चलो इस चैप्टर का, इसे भी जैसे वो आगे वाले तीन क्वेश्चन मेन थे वैसे ही ये क्वेश्चन भी मेन है। तो इसमें क्या दे रखा है कि दो पानी के नल हैं हमारे पास, जिसे हम एक साथ एक हौज को भरना है, उसमें कितने टाइम लगता है, नौ सही तीन बटे आठ घंटे। और बड़े व्यास वाला एक नल हौज को भरने में कम व्यास वाले से कितने दस घंटे कम लगते हैं। जब बड़ा है तो भैया उसमें कम कम टाइम लगेगा, छोटा है उससे बढ़ ज़्यादा टाइम लगेगा। तो प्रत्येक द्वारा अलग से हौज को भरने में समय ज्ञात करना है, प्रत्येक को अलग से ज्ञात करने में। पहले क्या है, हमें पता करना पड़ेगा कि बड़ा जो हमारे बड़े व्यास वाला जो हौज है नल हौज, वो कितना टाइम लगाता है और जो छोटा वाला है वो कितना टाइम लगेगा। क्योंकि अगर हम निकाल लें, क्योंकि इसने क्या बोला है हमसे कि बड़े व्यास वाला नल हौज जो है वो कम व्यास वाले नल हौज से क्या लेता है, दस घंटे कम लेता है, दस घंटे कम लेता है। अगर हम कम व्यास वाले का निकाल लें और उसमें से क्या करें हम इसको घटा दें तो हमारे पास बड़े व्यास वाले नल से जो भी भरा जाएगा वो भी आ जाएगा। तो प्रत्येक द्वारा हम अलग अलग हौज भी बता सकते हैं। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है 2023 के लिए, तो आप ज़रूर पढ़ के जाएँ ये क्वेश्चन। तो आप ये जो हमारा हौज वाला था ज़रूर पढ़ के जाएँ 2023 के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, यानी कि चार इससे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गए, और जितने हैं ये आठ के आठ ये तो इम्पोर्टेंट है, चार इसमें से कितने हो गए मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले, ठीक है। अब जैसे इसकी में आठवां क्वेश्चन दे रखा है, ये क्या है, एक एग्जाम्पल है जो कि ये हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में है, सबसे ऊपर है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की, क्योंकि ये जो है एग्जाम्पल है और ये हर साल रिपीट होता रहता है ज़्यादातर ये। इसमें क्या लिखा है, ये आएगा, ये दोनों हौज वाला भी और ये भी, तो ये पाँच नंबर वाले क्वेश्चन है, पाँच नंबर वाले। तो इसको ढंग से रेडी करके जाएं क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीट होने के सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या दे रखा है कि तेरह मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार पार्क की परिसीमा के एक बिंदु पर एक खंभा इस प्रकार गाड़ना है कि इस पार्क के एक व्यास एक व्यास के दोनों अंत बिंदु पर बने फाटक ए और बी, यानी कि हमारे पास एक ये दे रखा है जो हमारे पास पार्क है उसकी हमने व्यास दे रखा है तेरह सेंटीमीटर का, और यहाँ पर दो गेट हैं ए और बी से दोनों खंभों की दूरी का अंतर कितना होना चाहिए, सात होना चाहिए। तो क्या ऐसा संभव है? संभव हो तो दोनों फाटकों से कितनी दूरी पर ये जो हम खंभा लगाना चाहते हैं वो, तो क्या हमें ये दे रखा है व्यास, एक हम क्या करेंगे, एक हमें x मानना है, क्योंकि इसमें क्या लिखा है कि अंत बिंदु पर बनी फाटक ए और बी से जो हमारी, तो उसने बोला ही था हमसे कि जो हमारे पास दो फाटक है ए और बी, उसमें क्या है सात का अंतर है, ये बोला उसने। तो हम क्या करेंगे, एक को मान लेंगे x, किसी को ही मान सकते हैं, इसे ही मान सकते हैं। अंतर क्या है सात, यानी कि अगर ये x है तो ये कितना होगा, x प्लस सेवन होगा ये भुजा, ठीक है। दोनों आ गई, दोनों का अंतर तो एक x मान लेंगे, एक x प्लस सात मान लेंगे। अब क्या है, ये एक सम था समकोण त्रिभुज है, यहाँ पर हम लगा देंगे समकोण त्रिभुज A P B, A P B में, ठीक है। वहाँ से हम पाइथागोरस थ्योरम लगा कर x की वैल्यू निकाल लेंगे, फिर हम बता देंगे कि जो हमारा पहले पॉइंट है यानी कि x की दूरी, एक पॉइंट की दूरी बी से पी तक की दूरी कितनी है और ए से पी तक की दूरी कितनी है, वो हम ऐसे बता सकते हैं। तो ये क्वेश्चन पाँच नंबर के लिए है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इम्पोर्टेंट। आप ये दो क्वेश्चन ज़रूर पढ़ के जाएं, बहुत पूछे जाते हैं दोनों क्वेश्चन। अब क्या है कि सारे के सारे इस चैप्टर के हो चुके हैं। अब आप वीडियो को आराम से देखें और अगर आपसे क्वेश्चन ना हो, बाय चांस ना हो, वैसे तो हो जाएंगे, अगर ना हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपसे कौन सा क्वेश्चन नहीं हो रहा है, मैं आपको वहाँ पर सोल्यूशन बता दूंगा कि आप कैसे करें कि आपसे क्वेश्चन हो जाए, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप हमारे चैनल की वीडियोस को शेयर करें, जिससे वो वीडियो आपके दोस्तों के पास भी पहुंच सके, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका फ़ायदा उन्हें भी मिल सके, तो आप ज़रूर शेयर करें, ठीक है। और ऐसी वीडियो हर चैप्टर की अब रोज़ ही आने वाली है, तो आप हमारे चैनल पर बने भी रहें, जिससे कि आपको वीडियो का पता चलता रहे, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप हमारे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। जब तक आप वॉच करें वीडियो को और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा।